सो वैलो फ्रेंड कैसे हो आप सली आसा करता है आप लो बहुत अच्छी होंगे तो को इसके पहले मैंने क्लासेस लिया था नांबर शिशनम का जिसमें मैंने विवास्ता का नियम बताया था तो आप लोका प्यार अच्छा रहा तो आज से class पे मैं आपको number system का second class लेकर आया हूँ, इस पे मैं आपको 18 questions पढ़ाऊंगा, इसमें सबसे पहले co-prime, even number क्या होता, odd number क्या होता, prime number क्या होता, और इस पे base questions करवाऊंगा 18 questions, जो बहुत important है, अगर आप 18 questions solve कर लेते हो, practice कर लेते हो, तो मैं guarantee देता हूँ कि आपक math बहुत weak है, उन लोग के लिए class बहुत important होगा, तब रिज ये class skip नहीं करना, मुझे मालू मैं कि मैं थोड़ा सा, आप लोग को लगता हो कि मैं सही नहीं पढ़ा रहा लेकिन मैं आपको फिर से बोल दू, भले जैसा भी मैं पढ़ाने का तरीका हो, लेकिन मैं जो questions चांट पर ईविजु तय वह मैं आपको ड़ लूगा इवन संख्या यह प्हाधि संख्या क्या होता है, चले बात करते हैं, एवन संख्या जो प्राकति संख्या दो से पूंतो विवक्त हो जाता हा इसे 32-26-94-98-90, संख्या उसको बोलते हैं जो दो से कट जाए, वह ऐसी संख्या ह मताब सम संख्या किसको बोला जाता है जो 2 से कट जाए देखो 32 में पहला क्या है इन डिजिट 2 इसमें 6 इसमें 4 इसमें 8 इसमें 0 मैंने आपको बताया था कि विवास्ताकनियम क्या कहता है दो का विवास्ताकनियम कहता है जो इन डिजिट 2 से कट जाए वो 2 से कट जाता है ये बोलते हैं ज़लिए अब नेक्ष चलते हैं और संख्या है विस्म संख्या है इसको क्या बोलता है जो संख्या है दो से ना कट ओर यह ने जहते हैं बिवद्वाक्त हो जाये उसे विस्म संख्या कहा जाता है 23, 35, 35, अब मैं आपको बताता हूँ प्राक्यति संख्याएं क्या होती है, प्राक्यति संख्याएं, इसको इंगलीज में बोलते है, नाचुरल नमबर, नाचुरल नमबर होता है, एक, दो, तीन, डॉट, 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 एक से स्टार्ट होके, जितने भी नमबर होते हैं, सभी नाचुरल नमबर होते हैं, एक होता है, होल नमबर, जो 0, 1, 2, डॉट, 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 ये सभी को होल नमबर बोला जाता है, ठीक है, तो इसमें आप देश सकते हो, 23, 2 से निकटेगा, ये, जो 2 से निकटे, वो सभी संख्याएं, क्या होती है, विसम संख्याएं, जैसे हम आपको बताता हूँ, 1, 3, 5, 7, 9, 11, सभी विसम संख्याएं हो गया, ठीक है, चलिए अब बात करते हैं, प्राइम नमबर क्या होता है, प्राइम नमबर, आपको बता दू, यतना जो पढ़े हैं ये तो आपको पढ़ना ही होगा, समझ लेना, मैं आपको एक छेट बासा में समझा दू, प्राइम नमबर उसको बताता है, जो एक से और अपने आप से कटे, जो अपने आप से कट जाए, यह खुद से कटे उसको prime number बोला जाता है मैं चलो आपको थोड़ा सा समझाता हूँ prime number को लेके यह चलो आपको मैं बता दूँगा और आगर पहले बता दूँ किसी भी संख्याएं एक से लेकर 100 में 25 prime number अभाज संख्याएं होती है आबाजे संख्या किसको बोले रता है जो एक से कटे और खुद से कटे उसको हम लोग को क्या बोलते है प्राइम नमबर तो एक से लिए का सौथ तक कितने आबाजे संख्या होती है आपको पचीस आबाजे संख्या होती है कैसे कैसे मैं बता देता हूँ 2, 3, 5, 7, 11, 13 इस सबे आभाजे संख्या हैं क्योंकि यह 1 से कटेगा और अपने आप से कटेगा और किसी से नहीं कट सकते हैं 11 भी सिफ 1 से कटेगा और 11 से कटेगा 13 भी 1 से कटेगा और 13 से कटेगा वह ऐसी संख्या है जो एक से कटे और तेरे से कटे उसको हम लोग क्या बोलते हैं प्राइम नंबर आप तो याद रखना और बता दिये इवन बता दिये प्राइम में बता दिये अब आपको मैं को प्राइम में बताता हूँ ये इसलिए जाना जरूरी है क्योंकि जो आगे questions मैं आपको solve करवाने वाला हूँ ये उससे बहुत important मतलब touch होने वाला है तो को प्राइम आपको यदी A और B दो ऐसी संख्या हैं जिनका महत्तर स्वाव अपर तक एक हो मैं रताता हूँ इसका SCF एक होना चाहिए दो का अगर मों common factor निकालेंगे तो क्या होगा दो एक दो में और एक में और तीन का क्या होगा तो इसमें common factor क्या है एक और एक दो इसमें है दो इसमें नहीं है तो ये हो गया आपको को प्राइम तो और आपको समझाते हैं 21 ले लो 21 का हम लो SCF निकालते हैं तो क्या होगा इस common factor क्या होगा 3 साथ है 27 और एक 21 का common factor क्या क्या होगिया 3 7 और 1 और 65 में आपको हो गया 13, 5, 65, 5 और एक तो 13 का common factor क्या होग अगर 13, 5 और एक आप आप देखो आप आपको मैं समझाता हूं 21 यह बहुत इंपोर्टेंट चलो आपको अच्छे से समझाता हूं बहुत गिजगिज हो गया 21 और 65 का 21 और 65 को प्राइम है किनि कैसे समझाता हूं 21 का आप सिफ निकालो तो तीन से कटेगा नहीं तेन से कटेगा त्थीन साते है 11 और 6 अरेखCK digits का क्या कोमन फेक्टर हो जाएगा है 3 और 7 और 1 अब लोग पंचेट करें निखालते हैं तो तेरा पांचेट 65 पांच और एक 15 में आपकोums कोई इस Ziम्हें 3 इसमेन है इसमें लगा साथ साट. मैं नहीं है एक इसमें है एक इसमें तो वैसी संख्याइं जिंका common factor sef एक हो तो वही's ocoprine होगा इस दिमाग में भरते हैं अगर सटेहिक हैं अगर सब्किन आ जाता ति को जाता है नहीं होता तो आपको a common Ah so got to a p vocês सबसे पहले संख्या क्या है यह क्या बोलता है संख्या 217 का पावर 730 में इका यंग क्या होगा ऐसे बहुत देखने को मिलने वाले हैं बहुत इजी कोशन से आप ध्यान से सुनना आपको बहुत मजाएगा बहुत इजी कोशन से दो लाइन में बना कर दिखा दूँगा इसके लिए वो क्या करना है सबसे पहले अगर कोशन क्या रहा है गया 2137 का पावर 730 है तो कुछ नहीं करना है आख मून करकर 7 को बाहर लाना है अब इसका 730 लिख देना है अब इसको मैं आप सौल कर दिखाता हूं आपको यह जो 4832 3 3 4 38 32 क्या निकला 1 निकला एक निकला अब हम लोगग क्या करना है सगरने स्देप में साथ का पावर एक कर देंगे अगर साथ को एक करेंगे साथ इंटू साथ इंटू एक क्या हो जाएगा seven तो इसका एका यंग seven हो जाएगा तो इसका answer हो जाएगा आपको यह seven बस यह है आपको next question बताता हो और समझ में आएगा ठीक है आप क्या बोर रहा है साथ का पाउर एकशो तीर न में एका यंग क्या कितना होगा अब हम इसको भी solve करते हैं यह जो 7 है साथ का power 103 पन है इसको आप लोग जली जली solve करो मैं बताता हूं देखो 103 पन को हम लोग को सब हरमेशा 4 से डिवाइड करना आपको याद रखना यह जो power है इसको 4 से डिवाइड करना चार से करेंगे तो चारतिया 12 तीन तीन चार आठे 32 एक कॉमान आया तो साथ का power 1 बराबर साथ इसका भी answer साथ होगा इसका कायंग भी साथ हो जाएगा चलिए next question यह questions मैं आपको solve करवाता हूं और next question आपको मैं homework दोंगा चलिए इसको solve करते हैं इसको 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 इसमें क्या आपको मैंने समझाया था इस सबको भूल जाना है यह तीन अक्षो को भूल जाना है बस यूनिजिट कितना है seven seven का power कितना है एक सो तीरपन इंटू इसका कितना एक एक बाहर ले लेना और 72 अब क्या करना मैं आपको सिर्फ इसको इसको solve करना है 153 को solve करना है चार से चार से डिवाइड करना है तो चारतिया बारह तीन तीन चार आठे 22 एक आ गया एक आया तो हम लोग साथ का power एक करतेंगे इंटू अब इसमें एक है अब इसको 72 करते हैं 72 को 4 से करेंगा चार एक हम चार आठे 32 इसमें जीरो आगे reminder तो एक का power जीरो खतम यह कुछ नहीं होगा तो साथ का power एक तो इसका भी इकायंक आजाएगा साथ इसका एंसर साथ आ गया ठीक है बहुत इसी इतना इसी question से आपको समझ महारा होगा नहीं समझ महारा कमेंट करन आपको मैं question 4 का बताता हूं आप इसको कमेंट करके इसका एंसर जरूर देना नहीं आएगा तो मैं इसका solution मैं जरूर दे दूँगा कुछ नहीं करना है मैं बस hint दे देता हूं 7 का power 95 है जो इसका इकायंक आएगा उसको सिर्फ माइनस कर देना यह hint मैं आप लोगो को दे चलिए question आपको मैं बताता हूं अब यह question देखो अब आज संख्या पर question आ गया सबसे छोटी अबाज संख्या कौन सी है तो मैं आपको बताता हूं prime number सबसे छोटी prime number क्या है 2 इसको आप रट लो एक जा मुसर में डायट पूर देता है यह सी question आ सकता है सबसे छोटी आप देना दो के बाद 3 आता है तीन के बाद 5 आता है फिर 7 आता है फिर 11 आता है ठीक है यह हो गया आपको सबसे अब बताता हो यह question है सट्र से छोटी अबाज संख्या कितनी होगी ऐसे तो एक से लेकर 100 तक आपको टोटल 25 अबाज संख्या होती है इसके trick भी है लेकिन ट् बेसिक बता दू कैसे करना है सत्तर से छोटी अभाज संख्या कितनी होती है तो हम लोग काउंट करते हैं सत्तर से कम वाले सबसे छोटा क्या होता है सेंटीश एक्तालीस तेतालीस सेंटालीस एक्यावण तिरपन संतावन बस इतन ही होते है सतर है संतावन के बाद आपको 67 इतन ही होते हैं एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस एक आरह बारह तेरह चोदा पंदरह सोल लग तटरह ठारह उन्हीस बीस इसका अंसर बीस हो जाएगा बस आपको याद रखना होगा एक से लेका 100 तक आपको कैसे निकलता है तो आपको याद रहेगा 25 होते हैं तो आपको इसका 20 ह प्राइम नंबर निकाल देना और सभी को योग कर देना इसमें से आपको आएंसर आजाएगा इसका मैं आपको हमर्क देता हूं आप आसा करता हूं आप जरू इसको सॉल्फ करोगे क्या कहता हूं क्या कहता है क्योंतिस अठाइस में कौन सी संख्या निकाल संख्या घटाने पर प्राप संख्या 13 से पूर्ण तो विवक्त हो जाएगी सबसे पहले हम लोग इसको डिवाइट करेंगे जर्णे चौंतिस और अठाइस को तेरा से तो तेरे दुआ है चब्विस है अब क्या हो जाएगा आठ दो तेरे पांचे पैसरेट तेरे छग तेरे चग तेरे चग अठाट अब क्या होगा बार्राज चार चार बचाएगा चार और अभी 28 करेंगे तो तेरतिया 49 तेरतिया 49 अब क्या बचा उदर 9 और 8 आट उदर एक 9 9 तो इसमें हम लोग क्या करेंगे 9 जोड़ेंगे यह option छुड़ गया है इसका 9 यहां आना चाहिए क्या बच गया 34-28 में कौन से संख्या निवन तंग घटाने पर प्राफ संख्य संख्या 13 से पूर्ण तव्योग से अब हम लोग इसमें से क्या घटा देंगा 9 घटा देंगे तो 34-28 में 9 माइनस कर देंगे तो क्या आजाएगा आपको चौन तिस पूननीस यह आपको कट जाएगा किसे 13 से ठीक है आप चलिए सॉल्फ कर नेक्स क्या है नेक्स क्या बोलता किसी संख्या को 156 से भाग देने पर 29 से बचते हैं उसी संख्या को 13 से भाग देने पर सेस फल क्या होगा ऐसा को शंशन बहुत एक्जामिशन में आता और इसका मैं आपको ट्रिक बताता हूं सिफ्ट ट्रिक और इसको लॉंग पढ़ने की कोई जरूरत ही नहीं है क्या करना कभी बैसा कुश्ण पूछ दे किसी संख्या को 156 से भाग देने पर 29 से बलाता है तो उसी संख्या को 13 से भाग देने पर क्या होगा ऐसा कुशन कभी कभी भी पूछा जाए तो आप क्या करना यह जो कुश्चंस है 29 को बाहर ले आना और 13 से डिवाइट कर देना तो 13 दुआ 26 तो इसका आंसर 3 हो गया बस यह करना है एक्जामनेशन में कभी कुश्चंस पूछे ऐसा कुश्चंस लंबा दे दे तो आपको कुश्चंस करना इसको इसको इससे डिवाइट कर देना है और जो रिमांडर बचेगा वही इसका अंसर हो जाएगा ठीक है अब मैं आपको बताता हूं पांच अंको की बड़ी सी बड़ी संख्या ग्याद करो जो 463 से पूर्णता विभाक्त हो जाए चलिए अब 11 नंबर कुश्चं को हम लोग करते हैं कुश्चं क्या कह रहा है पांच अंको की बड़ी सी बड़ी संख्या ग्याद करो जो q360 से पूर्णत विवक्त हो जाए है तो सबसे पहले हम लोग को क्या करना हिना पांच 5 होंकilah बड़ी संक्या ज्यात करें तो 5 वंको सबसे बड़ी संग्या कौन है एक, दो, तीन, चार, पांच ठीक है? इसमें हम लोग को क्या करना है? पांच लोग को बड़ी से बड़ी सेंगा ग्याद करें जो 463 से डिवाइड हो जाए तो हम लोग को इसको 463 से डिवाइड करना है क्या हैगा? दो बार में 926 फिर आपको जाएगा फिर इसमें हो जाएगा आपको 276 और यहां पर 9 आजाएगा ये आपको पांच बार में जाएगा 23, 15 बच क्या गया? 454 तो अब क्या करना है? अब आपको ये जो बड़ी से बड़ी संख्या आए थी इसको इसमें माइनस कर देना ये आपको ट्रिक याद रखना कभी भी पूछे पांच आपको क्यों बड़ी से बड़ी संख्या गयाद करो जो 463 से पूर्ण तो भी वक्स होता है तो आपका जो भी रियमाइंडर आजाएगा इसमें आपको इसमें माइनस करना तब आपका एंसर आएगा रिमाइंडर जो भी आता है उसको इसमें से माइनस करने से ही आपको इसका अंसर आजाएगा पहली भी कॉश्शन आपको आया है तो जिसको मैं होमर्ग दिया हूँ आपको स्वाल ज़रू कर लेना जिन इस कॉश्शन क्या कहता है अगर तरीका से आपको स्वाल कर सकते हो अगर कभी भी ये जो है 17 ये क्या है और नमबर है इवन नमबर है इएन क्या है इवन नमबर ये भी इवन है तो ये इवन है कभी भी इस फॉर्मेट में रहे एक्स का पावर एन प्लस वन प्लस वन कर देता है तो अगर इवेन हो यहाँ पर आपको फुलस न कर देना है। से कुछन नमर्स नेक्ट पर चलते हैं यह आपको विभास्ता के नियम क्या होता है नौ का विभास्ता की नियम तो मैं ज्यादा आच्छा समझूगे कि आप क्लास मेरा पूरा देखते हो यह कुर्शन में स्वाल नहीं कर चलिए कुर्शन में चलते हैं कुर्शन नमर 14 पर कोशन क्या बोलता है यदि इतना संख्या पूर्णता ग्यारत से विवक्त हो तो इसका मान क्या होगा किसका वाई क ततामान क्या होगा आपको मालूम होगा इसके पहले मैंने आफ वुवक्त है निया हॉपत-पार इंपोर्टन है जिए-वाउद- इंपलेस- ingども अगर 0 हो या 11 हो तो 11 से कटता है तो सबसे पहले हम लोग हम लोग क्या क्या करेंगे इसके even और odd प्लेस को हम लोग लिखेंगे यह क्या हो गया एक दीन है हम लोग यहाँ लेक्ते on why 3 why 6 तो हम सबसे पहले even संख्या को लिखते हैं तो 2 है यह 4 है तो क्या है y plus y minus यह odd है यह odd संख्या है तो 6 plus 3 plus 1 बराबर तो 2y minus 639 एक 10 ठीक है क्या आगा है 2y minus 10 10 बराबर 0 होना चाहिए तो 2y बराबर जाएगा 10 y बराबर 10 by 2 y बराबर 5 क्या आएगा y बराबर 5 इसका answer क्या होगा डी यहां पर y छुट गया है y बराबर डी य बराबर इसका 5 एंसर आजएगा ठीक है तो आज का मैं टैब switch off हो गया sorry मैं पूरा ले नहीं पाया तो 14 तक मैंने questions solve किया है इसके बाद जो next question से मैं अगली class में solve कर दूँगा वैसे मेरे total 18 questions था लेकिन मैं टैब off हो गया माफी मांफी मांगता हूं तो next class में मैंने जो 14 के बाद 15 16 17 18 चार questions को add करके next class में मैं आपको पूरा solve करवा दूँगा तो आसा करते हूं आप लोग को मैंने सही समझा दिया अगर फिर भी कुछ doubt हो रहा है ता मुझे comment करना मैं मैं अपना classes को जरू improve करूंगा आपके हिसाब से मैं class बनाना चाहता हूं तो जो भी गलती हो रही है चाहे अच्छी हो रही है जरू comment करना आपका comment मैं बहुत ज्यादा help होता है आपने चीज को सुधारने में तो आप मुझे motivate करो अब मैं आप लोग को motivate करता हूं यही मेरा मी नेम है ठीक है मिलते अगले वीडियो में अभी के लिए जय हिन जय भारत